हेलो फ्रेंड्स, मैं आपसे आज एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ। मैं अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पूना में हूँ। कश्मीरी पंडितों का एक फंक्शन था, उसमें स्पीच देने गया था। वहाँ पे एक सज्जन ने बहुत ही एक ऐसी बात बताई जिससे मैं चिंतित हो उठा। उन्होंने बोला, जब मैं छोटा था तो कश्मीर में हमेशा हमारी माँ ये बोलती थी कि बाहर मत जाओ, दंगे हो रहे हैं। और अभी कुछ दिन पहले यहाँ पूना में सीएएनआरसी को लेके दंगे चल रहे थे, पुलिस वालों पे पथराव हो रहा था, पब्लिक प्रॉपर्टी को जलाया जा रहा था। और उनका फिर एक पांच साल का छोटा बच्चा है, वो बाहर खेलने जा रहा था, तो उनने उन्हें बोला, मैं बैठा टीवी देख रहा था, मेरी बीवी ने बोला, बेटा बाहर मत जाओ, बाहर दंगे हो रहे हैं। और ये सुन के मेरे दिमाग में ख्याल आया जो उन्हीं ने बोला, मैं उसको अपनी भाषा में आपको बता रहा हूं। कहीं ऐसा तो नहीं कि भारत में बहुत सारे छोटे-छोटे कश्मीर अनजाने में हमसे बन गए हों। ये सोचने का वक्त है। मैं ये नहीं कह रहा हूं ऐसा ही है, पर ऐसा हो भी सकता है। ऐसी संभावना से भी हमको दूर नहीं भागना चाहिए, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी है कि एक बार जो हमसे गलती हो गई, ऐसा ना हो कि ये गलती अब दोबारा हो। अपने आसपास देखते रहिए, इंटरैक्ट करते रहिए, इस बारे में चर्चा होनी चाहिए। ये जो दंगे फसाद हुए थे, ये कम्युनल नेचर के थे क्या? किसी को उकसाया गया था? इसके पीछे कौन था? क्या राज था? और कश्मीर में जो कुछ हुआ था कश्मीरी हिंदुओं के साथ, उस पैटर्न को भी एक बार आप जज करते चलिए और दोनों को जब कंपेयर करेंगे तो आपको समझ में आएगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि छोटे-छोटे कश्मीर भारत में कहीं पे धीरे-धीरे बन रहे हों और हमें पता भी नहीं चल रहा हो। Thank you.